बिलासपूर में एम्स की ओपीडी की उदगाटन के बाद केंद्रे स्वास्ते मंतरी मंसुक मांडविया, बिज़े पिराश्ट्री अद्यक्षिजे, पिनरडासी, अमजराम ठाकूर और केंद्रे खेल मंतरी अनुराग ठाकूर ने जनता को संबोधित किया और क्या कुछ कहा क्या पहाड भी है दूर सुदूर इलाके है बर्फ है स्नो है एसी स्थिती और एसी स्थिती में भी जो है शर्थ प्रति शर्थ रिकाकरण हो जाता है तो अन्य राज्य में होना सरल हो जाता है एक जामपल हिमाचल प्रदेश ने स्थापित किया है इसलिए हिमाचल प्रदेश को मैं अभीनदन करता हूँ अधनियन नद्दा जी अधनिये जायराम ठाकूर जी अधनिया अनुराग ठाकूर जी सब लोगों ने यहाँ मुझे बुला के आप सब को अनेक अनेक सुपकानाई धन्यवाद। कोई नेता बने हमें क्या फरक है अरे अगर सही आदमी नहीं आया तो फरक ही फरक है एक तरफ छुट्टी और एक तरफ आपको एम्स ये फरक है मोदी जी के आने का फरक है इसको समझना चाहिए आपने कभी देखा मैं बिलासपुर के लोगों को पूछना चाहता हूँ भी 15 स स्वाल तो मैं भी आपका मेंले रहा कभी आपने देखा कि कि उम्हें मन्तूर आया हो विलासपुर में कोई देखा पता ओं है और जो आपके प्रदेश क्या आए वह एक काम लेके आए चार-चार धाम खा कर के गए हाँ या गलत हाँ ठीक बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं आज आपके हाँ एम्स का रिव्यू करने के लिए भारत का स्वास्त मंतरी आ रहा है बिलास्पूर की जनता ने स्वास्त मंतरी कभी देखा भी नहीं था बात है कि एम्ज हिमाचल के अंदर विलासपूर में विलासपूर की धर्ती पर हिमाचल की धर्ती पर आज जमीन पर खड़ा हुआ दिख रहा है आज संसान हमें दिखाई दे रहा है जमीन पर खड़ा एम जब सेवा देने के लिए हिमाचल के लोगों के लिए तयाब होता दिखा है पर आज एक बहतरिन शुरुआत हुई और उस शुरुआत के तोर पर OPD के शुरुआत होना यह अपने आप पे मैं समस्तों के एक बहुत बड़ी बेतरिन घड़ी है हमारे हिमाचल वास्यूं के लिए हिमाचल छोटा परदेश लेकिन इस बात को लेकर के हम कह सकते हैं कि हिमाचल ने छोटे होने के बाबजूद भी बड़े लक्षे को हासिल करने की अब आगे बढ़ करके जो है सोच ठानी है और उसमें हम सफ़ता पूर्वक आगे बढ़ रहे हैं किस ने कल्पना की थी पोलियो के ड्रॉप्स लगने बाग की जब वैक्सिन की बात आती है तो 30-30-40-40 साल इंतजार करना पड़ता था कि हिंदोस्तान के अंदर वैक्सिन विदेशों से आती थी हिंदोस्तान में नहीं बनती थी लेकिन मैं आपको कहना चाथा हूं मोदी जी का ही नेतर तवता मेरे भाई और बेहनों कि जिनोंने विग्यानिकों को बुलाकर कहा कि हमें यहीं पर बनाना है बारत में टीका बनाना है क्योंकि 130 क्रोड भारतियों को अगर टीका करन करना है तो 200 करोटी के इंपोर्ट कहां से होंगे है सोच कब रखी थी पूरा कब किया कम समय के अंदर हमारे विज्यानिकों ने वैक्षिन बनाई भी हमारे मेनिफेक्शर्स ने उनका निर्मान भी किया एक नहीं दो दो टीके बनाने का काम भी किया और 120 करोटी के लगाने का काम भी हिंदोस्तान ने कर लिया है मेरे भाई और पहना अजादी भी मिली हमाचल अपना पचासवा उन्तव राज्य के जो वर्षगांट बना रहा है तो पचास साल हमारे भी हो गए लेकिन किसी ने एमस तो छोड़िये कोई और बड़े अस्पताल के बारे में चिंता भी नहीं किते 2014 में नरेंदर मोदी जी की सरकार आई तो पहले ही बजट में अगर किनी राज्यों को एमस की घोचना की तो नरेंदर मोदी जी ने भारत को हिमाचल परदेश को एमस देने का काम किया